अब आपको हर सवाल का सॉलिशन मिलेगा डाउटनेट अब बस आपको आपके फोन में डाउटनेट का वार्शप नमबर 8400-400-400 को सेव कर लेना है बस फिर आपका जो भी सवाल होगा आपको उसको फोटो खीच लेना है उसे क्रॉप करना है और 5 सेकंड में आपको उसका वीडियो सॉलिशन मिल जाएगा फोग क्लास 6-12 ITG में एडवांस नीट सीबसी बोर्ड और सभी स्टेट के बच्चों के लिए है ये तो देर किस बात की तो अभी जाएए 8400-400-400 पर और सभी डाउट क्लियर कीजिए इसकी लिंक डिस्रिशन बॉक्स में है हेलो एवरीवन वेलकम टू आर चैनल इस वीडियो में देखेंगे कक्षा आठ के विषय सामाजी विज्ञान के अर्धवाशिक मॉडल पेपर यह पेपर जो है आपका बिलकुल एक्जाम पैटर्न पर आधारित है और जो आपका अर्धवाशिक पेपर होगा 2021-2022 उसमें काफी हैल्फूल रहेगा तो स्टार्टिंग से लिखे एंड तक कम्प्री देखेगा अगर किसी कोशन में कोई डाउट रहता है तो आप कमेंड बॉक्स में कमेंड करके हमसे पूछ सकते हैं चलि स्टार्ट करते हैं यहां सबसे पहले आपको मिलेंगे बहु वैकलपिक प्रेशन जो की 40% दिये जाएंगे आपकी पेपर की 40% जो कोशन है वो बहु वैकलपिक कोशन होंगे जो कि क्या होते हैं, जिनमें आपको question पूछा जाएगा, जिनके 4 option दिये जाएगे, आपको correct question, correct जो answer है, वो tick करना है और लिखना है, ठीक है, तो यहाँ, first question है, भारत की पहले governor general थे, James Rennell, Warren Hastings, Lord Mountbatten, Robert Clive, answer click हो जाएगा आपका Warren Hastings, option second, जो है, वो correct हो जाएगा, यहाँ, जो options है, वो correct कर लिजेगा, second की जगे, first हो जाएगा, third की जगे, second हो जाएगा, fourth की जगे, third हो जाएगा, fifth की जगे, fourth हो जाएगा, second question है, भारत की अन्तीम वाइसराइ कौन थी, Warren Hastings, Lord Mountbatten, Robert Clive, James Smil, यह answer correct हो जाएगा, option second, Lord Mountbatten, third question है, सरकारी दस्तावेज, records कहां रखे जाते हैं, कारेले, अभी लेखागार, पुस्त काले, इनमें से कोई नहीं, answer correct हो जाएगा, option second, अभी लेखागार में, fourth question है, बाइस अक्टूबर, 1764 इस्वी को, बकसर यूद में, अंग्री जी सेना का नेत्रत्व किस ने किया, रॉबर्ट क्लाइच, लॉड कांड बैलेज, मिलियम वैटिका, कैप्टन मुन्रो, कैप्टन मुन्रो द्वारा, जो है, अंग्री जी सेना का नेत्रत्व किया गया था, तो यहां, option fourth, correct हो जाएगा, फिफ्ट कुशिन है, 1757 में, प्लासी का यूद, रोबर्ट क्लाइव, एवं किसके बीच लड़ा गया, आंसर करेक्ट हो जाएगा, सिरा जुद्दोला, option second, correct हो जाएगा, option first, correct हो जाएगा, ठीके, सिरा जुद्दोला, option first, correct हो जाएगा, next question, sixth है, बक्सर यूद कब हुआ, तो यहां, answer हो जाएगा, 22 October, 1764, इस्वी में, option first, correct हो जाएगा, 7th question है, नभी करनिये, संसादन का उधारन निम्ड में से कौन नहीं है, सोर उर्जा, पवन उर्जा, कोईला, बायो गैस, यहां, answer हो जाएगा, option third, कोईला, 8th है, जल्ग रहे, किसे कहा जाता है, प्रिथवी, मंगल, शुक्र, बुध, answer correct हो जाएगा, option first, प्रिथवी, 9th question है, भारत में, शिक्षा का अधिकार कानून कब से लागू हो गया, answer हो जाएगा, 1 April 2010 को, option second, correct हो जाएगा, 10th question, सविधान के निर्माण में कितना समय लगा था, answer हो जाएगा, यहां, 2 वर्ष, 11 महा, 18 दिन, option first, correct हो जाएगा, 11th question है, हमारी सविधान की मुख्य विशिष्टा है, answer होगा, समाजवाद, पंथ, निर्पेक्ष, लोक, तंत्रात्मक और गनराज्य, हमारा जो सवीधान है, हमारा जो भारत देश है, लोक तंतरात्मक देश है, धर्म निर्पेक्ष, पंत धर्म निर्पेक्ष, पंत निर्पेक्ष, ठीक है, गन्राज्य है तो यहां आंसर जो है हमारा जो सवीधान है वो भी कैसा है समाजवाद है पंथनिरपेख्ष है लोग तंतरात्मक है और गनराज्य है तो यहां आंसर करेक्ट हो जाएगा ओप्शन सैकिंड ट्वेल कुशन है शिक्षा किस सूची का बिशे है संग राजय समवर्ती कैनरी है आंसर करेक्ट हो जाएगा समवर्ती ओप्शन थर करेक्ट हो जाएगा थर्टीन कोशन है भारती संग का सर्वुच पद है राष्ट्रुपती मुख्यन्याधीश प्रधानमंती सेनादे जो भ पांच बर शुका होता है राजपतिकाल, पांच बर शुका, तो यहाँ option second correct हो जाएगा, next question 15 है, भारत की प्रतम पधान मंत्री थे, बहुत easy question है, पंड़ जवाला नहरू, option second correct हो जाएगा, 16 question है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, चावल कहां पर सबसे मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, संयुक्त राज्य अमेरिका, मक्का का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है, वो कौन है, संयुक्त राज्य अमेरिका, USA, ठीक है, 18 question है, संचार की साधन का एक उधारन है, इंटरनेट, बिजली, मंदी, नदी, इंटरनेट, ठ संचार का एक उपकरन है उधारन है 19 कोशन है भारती राश्पती का चुनाव किस विदी से होता है और प्रत्यक्ष आनुपातिक से तो यहाँ प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता है राश्पती का चुनाव अब आगये हैं आपकी अतिल अगुरात्मक प्रश्न जो की आपके प्रतिक एक अंकर हैगा 21 कोशन है भारत में पुर्तिगाणी ठिकाना कहां था आंसर हो जाएगा भारत में पुर्तिगाली ठिकाना गो़ा में था 22 कोशन है बंगाल में नील विधरो कब हुआ 1869 में 1859 में 23 कोशन है बिर्सा मुंडा की अनुयाई दो अन्य जन जाती समू के नाम लिखिए तो यहाँ दो अन्य जन जाती समू के नाम है संथाल उराव 24 कोशन है भारत में कितनी इस्तरिय शासन व्यवस्ता है 25 कोशन है राजिस्तान में सबसे कम साक्षर्ता वाला जिला कौन सा है सबसे कम साक्षर्ता वाला जिला है राजिस्तान में जालो अब देखते हैं लगुत रात्मक प्रश्न 26 से 31 प्रतेक दो अंका है 32 जो कोशन है वो होगा आपका थड़ंक तीन अंका 26 question है राजिस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है और क्यों answer लिखेंगे भीलवाडा को राजिस्थान की वस्त्र नगरी कहा जाता है क्योंकि बृत्वान में भीलवाडा राजिस्थान का प्रमुक वस्त्र उत्पादक शेत्र है इसलिए इसे राजस्थान का मैंचेस्टर भी कहा जाता है 27 कोशिन है राजस्थान की प्रमुक परेटन इस्थलो को कितने भागों में बाटा गया है तो यहां तीन भागों में बाटा गया है परेटन इस्थलो को एतिहासिक, भोगोलिक और धार्मिक एक इत्यास की द्रश्टी से हैं एक भुगोल की द्रश्टी से हैं जैसे जल, नदिया, ताला, पावडी और एक है धार्मिक द्रश्टी से धार्मिक जो इस्थल है धार्मिक जो सभी मंदीर वगेरा आते हैं वो सभी धार्मिक इस्थलों में आ जाते हैं जैसे पुशकर मंद और देख सकते हैं तो यहां अंसर हो जाएगा पांच मानव निर्मित संसादन है वाहन, पुल, सडक, मशीने, रेलवे मानव निर्मित हैं ये सबी और 29 कोशन है भूमी निमनी करण के दो कारण लिखिए भूमी जो निमनी करण है उसकी दो कारण है कृष्षी संबंदी गति विदिया, निर्मान संबंदी गति विदिया 30 कोशन है सवीधान के अनुसा राजस्थान के कितने अंग हैं सवीधान के अनुसा राजस्थान के तीन अंग हैं विधाय का, कारेपाली का, न्यायपाली का 31 कोशन है सही मिलान कीजिए ए और बैसे हमें क्या करना है सही मिलान क करना है सन की अकॉरिंग तो यहां सबसे पहले है जलिया वाला बाग हत्याकान जो की कब हुआ 1919 में 1919 में आप निवेशिक राजद्रुहो एक्ट जो की कब हुआ 1870 में हिंदू उत्रा दिखार संशूधन कानून जो की कब हुआ 2005 में घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून जो की कब लागू हुआ 2006 में तो इसरस हमने मिलान किया है सही और 32 कोशन है बिर्सा आंदूलन के क्या राजनितिक उद्देश्य थे ये तीन अंका कोशन है आपका बिर्सा आंदूलन के राजनितिक उद्देश्य हैं बिर्सा मिशन इंदू जमीदारों तथा सरकार को अपने छेत्र से बाहर निकाल देना चाता था वह है नहीं चाता था कि अंग्रेज अधिकारी वहां रहें सेकिन है इस आंदूलन का उद्दिश्य विर्शा के नेत्रतु में मुंडा राज इस्तापित करना था। अब देखते हैं दिर्ग उत्तरात्मक प्रेशन जोकी प्रतिक प्रेशन पांच अंका है। 33 कोशन है इस्ताई बंदोबस्त की मुख्य पहलू का वर्णन कीजिए यहां आप बताएंगे इस्ताई जो बंदोबस्त है उसकी मुख्य पहलू उनका वर्णन करेंगे और 34 कोशन है आपका Subsidory Alliance साहिक संधी व्यवस्था की व्याख्या कीजिए तो यहां आपको Subsidory Alliance यानि साहिक संधी व्यवस्था की व्याख्या करनी है तो यह दोनों प्रेशन आपको स्वाहिम करें अगर आपको इन दोनों ही प्रेशनों मैंसे किसी कोशन में कोई डाउट रहता है तो आप हमस ये कुशन समझ आये होंगे समझे होंगे तो आप इन्हें याद करिए और अपना model paper से अपना जो आंकलन है वो भी करिए इसी तरह हम आपकी classulate और भी important videos लाते रहेंगे तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद